नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल स्काया है ट्रेडिंग में दोस्तों हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कल बैंक निफ्टी में कैसे ट्रेड बन सकते हैं और कल बैंक निफ्टी में क्या होने वाला है तो दोस्तों चैनल पर अगर आप नए हैं तो ज तीसरे दिन continuous range bound में रही है, move आया है 300 से 400 point का हर दिन, but एक range के अंदर market work कर रही है continuously, अब आप देखेंगे, आज भी market एक range के अंदर ये काम की, हमने यहाँ पर clear बताया था कि 7 and 8 के नीचे, अगर 650 के नीचे निकलती है, तो ही एक breakdown हम इसको मानेंगे, otherwise breakout नहीं मानेंगे, आप देखेंगे, हमने यहाँ एक sign मनाया था, कि market अगर इस range से निकल के 650 को break करती है, तो down possible है, otherwise वो नहीं है, वो fake breakout होगा, और आप देखेंगे, कि market ने range तो break किया था, बट 650 का जो support level था, उसको break नहीं किया market ने, और वापस उस range के अंदर market चली गई, तो आज बहुत सारे traders ल का हमने यही शिकायद सुना कि range bound होने के वज़े से उनका premium decay होता गया और loss book कर लिया, तो कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है, आज मार्केट range bound हुई है, कल की expiry हमें बहुत special होने वाली है, कल जो expiry है, जिहां बहुत special होने वाली है, आप भी देखेंगे, कल एक market जारी में है, अब वह अच्छी move हमें क्या मिल सकती है, वन डे के चार्ट में हम जा के देखेंगे, कि वह अच्छा move क्या हो सकता है, देखेंगे, market continuously अब उपर आती गई थी, मुझे इसको छोटा कर लिया चाहिए, जी हाँ, अब आप देखेंगे, market continuously, 35,000 से continuously जो day चार्ट में है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारवा, तोटल 11 दिन market ने positive ही closing दी है, अब देखेंगे, हर दिन market यहाँ से continuous bullish run में है, 35,000 से market पहुँच गई है, 38,800 के करीब, तो लगभग, लगभग, यह जो है, 3800 point का move है, अब market को मान लिजे, हमारा जो monthly target है, तो target है 40,000 का, अगर market को उसको छोना है, तो यहाँ पर market को एक retracement ज़रूरी है, अब, इस point पर हमें market को एक retracement मिलना अब ज़रूरी हो गया है, कारण क्योंकि continuous उपर जा रही है, तो हो सकता है, continuous fall आ जाए, अगर fall नहीं आना है, तो market में एक, अब retracement की ज़रूरत है, वो retracement हमें हो सकता है, कल के कल ही देखने को मिले, expiry वाले दिन, तो देखिए, आप market में सबसे पहले चार्ट में आप आ जाईए, और एक आप marking लगाईए, 38,500 पे, आप इसको marking लगा लेजिए, और दूसरा आप marking लगाएंगे, 38,100 पे, clear है, ये दो mark आपको याद रहने चाहिए, आप mark लगा ले, अब आते हैं, पांच मिट के चार्ट पे वापस, अब ये mark लगाने को मैंने क्यूं कहा है, देखिए, एक सेगड में चार्ट को छोटा कर लेता हूँ, देखिए, market में जो आज range create हुई थी, वो हुई थी 38,700 और 38,850 के बीच में, all day market वहाँ काम की, दो बज़े के आसपास, market ने एक range से निकलने की कोशिश की, बट नीचे से जो support level था, वो market को support दे गया, और वापस उस range के अंदर गुजगी market, अब कल क्या होता है, देखिए, हम इसको थोड़ा बड़ा भी कर लेते हैं, जी हाँ, अब देखिए, कल, market अगर flat full के इस range के अंदर ही रहती है, तो हमें wait करना है, कि आईदर उपर break हो, और आईदर नीचे break हो market, उपर break होती है, तो अच्छी बात है, हम सी ले सकते हैं, तूरंधी, उपर के तरफ, बट नीचे अगर break होती है, तो हमें wait करना है, नीचे break होने पे 650 जो है, वो हमारा confirmation होगा, नीचे break होती है, और नीचे आएके 650 को भी break करती है market, 38,650 को, फिर हम एक put की position लेंगे, यहां हम stop loss छोटा रखेंगे, वापस इस range का जो low है, वो हम stop loss रखके, यहां पे एक put की position मनाएंगे, target फिर हमारे जो बड़े होंगे, 38,400, 38,500 और 38,100 के भी target हमें मिलेंगे, clear है, range break हो, आप एक put ले लेंगे, confirmation 650 पे, stop loss 700 पे, यह एक put की trade हमें कल देखनी है, मान लेज़े, market फ्लेट खुल के range के अंदर ही गुमते रहती है, और 38,850 को cross करती है, जैसे ही जिस भी time, market 850 को cross किया, market में आपको एक C की position मनानी है, target उसका होगा 39,100, जी हां यहां हमारे बहुत important level होने वाला है, इसका जो मैं level का importance, मैं बाद में आपको बताऊंगा कि क्यूं इतना important है यह level, but 850 के break होने के बाद, आप 39,100 तक के C के लिए बैठ सकते हैं, clear है, कल कोई gap down gap up की situation हम बात नहीं करेंगे, clear है, इस range के बाहर market निकलती है, किसी भी side, हम उसी side एक further trade लेंगे, move हमें कल अच्छे मिलने वाले हैं, इसलिए हम gap down gap अब की बात कर ही नहीं रहें, जिस भी side हमें move मिलेंगे, at least 500 points के हमें कल move expect है, और वो आएगा भी, अब ज़्यादा किस side के हमें expectations है, क्यूंकि market ने एक बार इस channel को break किया down की तरफ, आप देखेंगे down के तरफ और आज की day low से ही market ने एक reversal लिया, तो अगर ये channel मान लीजे नीचे break करती है, तो फिर ये नीचे के ही targets को लेंगी, और most जो chances हैं वो हैं नीचे ही break हो, क्यूंकि market में one day में मैंने आपको पता एक retracement का chance आप आना चाहिए, एक retracement market के अंदर, तो वो retracement कलगी के हमें को देखने को मिल सकता है, नीचे के side ज्यादा chances है break होने के break होती है, market में हमें target जो मिलेंगे, 650 के नीचे हमें जो target मिलेंगे, वो मिलेंगे 38-100 तक के, clear है 500 points का हमें ये move capture करना है, साथी साथ आज का ये जो gap था market ने cover नहीं किया है, तो ये gap भी covering हो जाएगी उसके साथ, और market में नया target जो 38-100 है, वो भी मिल जाएगा, यहाँ पर आखे हमें अपना profit सारा book कर लेना है, क्योंकि ये एक point है जहाँ से market फिर से एक reversal move, uptrend की तरफ दे सकती है, तो वीडियो को जादा बड़ा नहीं करते, इतना ही रखते हैं, अगर आपको अच्छा लागव वीडियो तो ज़रूर लाइक कर दे, साथी साथ description box में हमने टेलिग्राम चैनल का लिंक दिया हो, वहाँ पे भी आप आ जाईए, थैंक्यू दोस्तों वीडियो चैनल को सस्क्राइब करके रखे, थैंक्यू